तो गाइज मैंने जो है ब्लागिंग बन करके निताल नहीं दुकान खोली है उसा आप देख सकते हैं तो आप जब भी आइए निताल के लिए तो हमारे दुकान में जरूर आईए बहुत अच्छा टूरिस कैम्प यहां पर तयार किया आप लोग के लिए ताकि आप लोग आए और मौसम बहुत अच्छा जैसा कि आप बेख सकते हैं आप लोग के लिए यह मैमें को सबक्ते हैं आप बैठने के लिए बना तरह किया लिए आप देख सकते हैं तद्धाल बहुत अच्छा है जब भी आइए तो यहां पर आसकते हैं बहुत अच्छा प्ल시면 फिरेंrice बनाया होएं और अब तो बहुत अच्छी चीजे हैं देखने को मिलेंगी और मजाग यहीं पर मैंड करते हैं अब हम नानी ताल में और नानी ताल जा रहे हैं बहुत लोगे ऐसे बहुत लोग की जो कम्प्लेंट थी वह यही थी जो मेरा लास्वीडियो तो वहां पर बाइक ले आना अलाउट नहीं तकि वहां पर उस टाइम को रोक दिया था और अभी सड़क का हाल कि इस ताइम पर बहुत जादा मैटर करता है क्योंकि बहुत जादा हो रहा है यहां पर बहुत जगा आप देखेंगे तो मलबा जब पर जाने के लिए क्योंकि कैशी धाम में बहुत जादा टूरेस आ रहा है और उसके बाद वही टूरेस नहीं ताल में आ रहा है तो अभी इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताँगों कि बाइक फिर से लियाना लाउट है या नहीं है चैकिंग कैसा है और रोड कैसे क्योंकि बहुत जादा हो रखी हो पुरी रोड जो है खराब रोड तो खराब नहीं लेकिन जगा जगा से मलबा आया हुआ है तो बहुत चीज़ें मैं वीडियो में दिखाऊंगा और बाकी जो रूम को लेकर बहुत सारी कंप्लेंट थी कि रूम मैंने अंदर से दिखाया और रूम कैसा था और रूम कैसे आप बुग कर सकते हैं वो सारी चीज़ें दिखाऊंगा इस वीडियो में तो चलिए आके चलते हैं नहीं निताल में और शौप को यह पर छोड़ की जाना पड़ेगा ठीक है बाबाए कर मौसम बहुत अच्छा हो रहा है यहां पर आप न willा में ठोड़ेघ भिखेंग बारिश कही है पिछले लगातार दो-चाड निसा बाजिश फोड़े हैं अबने जाविवारा पहोत बहुत नहीं UP के खतम Yo अगले आने वाले बहुत सारे वीडियो में तो चैनल को सबस्क्राप्र के जरूर रखी है कि बहुत काम में आने वाली है अब आप देखो मौसम यहां पर प्लिकुल किलियर था लेकिन सडल नहीं यहां पर फोग आया और देखे कैसा हो गया अपर रस्ता यह मतलब देखो अच्छी भी नहीं दिख रहा आप लागेगा अब बहुत खतरनाग वाला है आपर मौसम हो जोगा है नहीं दाज है और यहां पर देख यहां पाहड़े लेकीन यहां पर फोग और उपर से गंभण स्रफट आप्रसहम एक इसके आगे कुछ ही नहीं कि इस यह देखिए एक बहुत ही प्यारा यहां से नहीं ताल वाले बस्ते पर आप देखें यहां पर बारिश होने के बाद कितना प्यारा लग रहा है यहां से यह पूरे धुल्ा हली की जबसे बला के नीचे भी मंह्ते बहुत है लेकिन रहा पर छोटे हैं लिकिन बड़ा है ठीव रहला कि यहां से जारहा कि यहां से इतना कंञ पूरा और लगर सब द्रॉंब के बलोग है फ मैंने थाह सै लगदा इसे लिगर आपिर tensions कुछ कि जुलाई जो है अलमोस्स वह स्टार्ट हो चुगा है लेकिन जुलाई में प्याज़ारी जगह जगह पर उपस है जो है बाल्स की वैसे काफी पहाड किसद के निचाए बहुत जगह इसे दो रखे हैं अब देखे बहुत जादा घराब है अभी मैं कई जगह दिखाए नहीं वीडियो लेकिन जब मैं आगे दिखाऊंगा तो वहां पे देखे हैं बहुत जागह ऊपा से बहुत पत्फर आएगा है अब देखूंगे फॉक इतना जाना फॉक है अब देख कितना जादा फॉक है और टाइम अभी बच चुका है नौ दस बच चुक है कुछ भी नहीं था पर रोड भूलकुल खा ली दी लेकिन सड़नली जो इतना फॉक आगए है आप आप देखूंग बहुत जादा बहुत तगड़ा वैधर है यहां पे इस टाइम नह जाद आएंगे आप लोगो को आप लेके ना अगर यह सारा जो मौसम है वह पारिश पढ़ने के वाद आप प्यारा लग रहा है यहां से भी तो आप में देखा हूं अभी थोड़ी देर पहले फॉक था अभी सब गाया है लेकिन थंडा गाथ ही हो रहा है यहां पे तो अब लोगो ने इसका लोकेशन बोला लेकिन जब आप नहीं दाल जाएंगे नहीं दाल कर दाल यह है और जब भी आप अलगान यह काट गदांटेंगे तो इसी रस्ते में मिल जाएगा तुबे के 8 बजे हुए है और पूरा हाउस पुल हो चुका है यह और अभी रूम यह पर अवेलिबल है नहीं बाकिस तुबे 5 बजे वहां पर अफ्लाई करना पड़ता उसके बाद ही नम्मर आता अधरम साला में रोम के लिए तो इसका ध्यान लखिएगा उसके बाद आगेगा यह बाल रोट पर आचे कहूं लेकिन यहां पर थोड़ी बूंदा बांदी जो अपना चाहता नाला नेका नदीजा देगा वागे गजब बेज जती है यहां का टिकेट काउंटर नहीं ताल में जो बहुत जादा बारिस हो रही है जूर जात हो रहे हैं वैसे ऐसे में टाइगर करें दिखाने के लिए तो यह लेदिया है अभी चलते हैं यहां से आगे क पूरा व्लोग नहीं देखा अगर आप चाहें तो इसके बारे में थोड़ा बहुत जितना मुझे बता है मैं वह बता देता हूं ताकि आपके थोड़ा नॉलेज हो जाए इसके बारे में वैसे भालू के बारे में थोड़ा बहुत जो कहा जाता है कि भालू जो है ना एक नैच्रल तरीके से ऐसा बनाये हुआ है कि आप फियौर वेजटेरियन बोल सकते ना इसा मांसा हरी बोल सकते हैं कि इसका जो खाने का तरीका है वह दोने चीज़े खा सकता है लव वेजब बागी में जो कहने वाल इशे भी बताते हैं तो टाइगर और भालू की जो फाइट होती है तो टाइगर जो भालू से बहुत कम पंगे लेता है उसका सीधा से रीजन यह है वो हैं इसके नेल्स आप जब भी देखें कि तो 100 टाइम में 99 बाद जो है भालू ही मारा जाएगा लेकिन वो टाइगर इतना जड़ा जखूमी कड़ देता है कि अगले आने वोले कुछ टाइम में वो भी मर जाता है तो इसलिए भी टाइगर जो है भालू से बहुत कम पंग정 लेता है और बालू और टाइप की बहुत कम थैट के हां, ऐसा रेर कंडिशन होता है, जब टाइप बहुत साथ होग लगी हो तो हम फूर सिकार करताा है बालू का यह बाद बी सच है तो ऐसा स़ध नहीं है शिकार नहीं करता है लेकिन जो है पंगे बहुत कम होते है तो थोड़ी बहुत जानकारे में देता रहूंगा तोड़ी थोड़ी जितने भी अनिमल है यहां पर मैंनिताल जूमें कुछ वड़ी प्रफ्लम यह है अब इस चड़ाईयों पे चड़तना जूंके लिए तो जो मैं ऐसे मोटे इंसान जाते है न तो पुह रस्ते में गैस पहलाते जाता है कौन ही लोग यह पीचे कोई नहीं था खतनाक वाली बहुत खतनाक अभी स्टंड किया यहां कहां से आते ही पद्भू अभी आपे होगी गाइज यह है चीतल लेकिन बहुत लोग इसे बोलते हैं कि यह बड़ी अब यह नहीं होता है यह जिसको बोलते हैं हालांकि यह की ही प्रजाती का होता है उससे मेल कहता है बड़ी यह चीतल है डियर शायद अगर आगे बागे दिखाते हम पड़ी चीतल आप देखिए गुंसे कितना प्यारा यहां पर वीओ दिख रहा है आप लोगो सबसे सिंगल केज में रखा गया है और इसके टरी गया गया है इसको दिया गया है और पूरत केज हैं पर को दिखाता हूं संमब्स और डियर चोटी सब से अच्छा फेबड़ फूड है अगोर ये हैं जो ये स सबसे अच्छा फूड माना जाता है कि टाइब इसका आराम से शिकार करता है उसके वाल इसको आराम सिखाता है दो दिन यह बहुत बड़ा होता भी खैर यह तो बच्चा है जो मैं आपको दिखा रहा हूं बड़ा बाला जो पीछे है अब हम इसके या डाता है व्याथ कंने के वाद एक लैपड्ड जो है वह बाहरा आया है उपर बैठा हुआ है अब ही यह तीन लेपड थे एक लेपड्ड जो है वो उसकी जो है मात हो चुकी ए ठाली दो लेपड़ बंदमे में बता रहे हैसा कि एंदर जो है इसके बच्चे बादा नहीं किस साइड मैं तो देखे ने दो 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 देखे थे अब एक मेल एक फिमेल अब यह कौन सा वाला बदाने बहुत जाला वेट करने वाद यह बहार आया इसको भी जादा लगता नहीं कि टाइम बचवें कि बहुत जादा यह बुढ़ा हो चुका है तुर तीन थे इसमें पहले अब इखाली दो ही बचे हुए और इसके कुछ कप्स है चाहिद फीमेल ने कर दो दिया है तो बागी देखिया कि सारे रस्क्यू करें वाले ट्रेंद हुए यह जितने भी लैपड़े सारे रस्क्यू करें हुए और मौसम बहुत आई आए बारिश में कोई बे जानवर बहार निकलता नहीं है जंगलों के सफारी जोगी विसलिए बंद कर दिया थे क्योंकि बारिश पगर हमें निकलते है नहीं कोई जानवर बहार आप देखें बहुत मुस्किल से निकला आई है तो अब यहां पर भी कुछ टाइगर्स की जो है खाल रखी हुई है अब यहां तो इसकी जो खाल हो किकनी पुरानी लग रही बहुत जादा पुरानी से बार में तो दिखा हुआ है साइब्रें तो जो स्नो में पाइजा रहते हैं तो शाम हो चुकी थी मौलोड पर कुछ खाने के लिए आये थे अभी यहां पर जो है मैंको इनकी आवाद बहुत पर आने लगे तो थोड़ा बहुत अब सुनिया में जा सॉम बातों जान जाने मेरी मान लोग हो तरह माना को चैनल सब्सक्राइब वीडियो का लाइक करते हैं बहुत तगड़े तगड़े कंटेंट में लेकर आने वाला हूं तो चैनल को जरूर बने रहेगा इक हमेलते हैं नाइस ब्लाग में करते हैं